नमस्कार साथियों डॉक्टर उमंखन्ना हुमियोपेथिक क्लिनिक के इस प्रोग्राहम में एक बार फिर आपका स्वागत है साथियों आज हम बात करेंगे सीजोफरीनिया के विशय में सीजोफरीनिया जो की एक आज कल के वक्त होने वाला डिप्रेशन के साथ साथ सीजोफरीनिया एक बड़ा ही कॉंप्लेश डिसॉडर बनता जा रहा है और बहुत कॉमन डिसॉडर बनता जा रहा है तो आज हम बात करेंगे सीजोफरीनिया के विशय में सीजोफरीनिया में अक्सर हम लोग कुछ लोगों को देखते हैं कि जिनका जो रियालिटी से वो उस से दूर हो जाते है पर लोग यह बड़ी डेलिकेट सी बात है जो आपको पता रहें रियल और अन्रियल का जो डिफरेंस होता है उसको डिफरेंसियेट न कर पाना एक सीजोफरीनिया की कंडिशन होती है कि आप रियल और अन्रियल को ना डिफरेंसियेट कर पाएं और एक अलग संसार में पहुँच जाए तो आप सोसाइटी से अलब हो जाए आप किसी से बात न करें उनकी बात आपकी समझ में आए ना आए और जायर सी बात जब आपकी बात गलत है तो आप उनको समझाना पाएं तो वहाँ जो कंडिशन होती है वही सीजोफरीनिया कहते हैं जब आप दूसरे से रिलेट न कर पाएं अपने को उसे एक संबन इस्थापित न कर पाएं क्योंकि आपका और उनका पैरेनॉइट अलग हो गया है वही सीजोफरीनिया होती है लेकिन समस्या है तो उसका इलाज है आज हम आपको बताएंगे सीजोफरीनिया को ठीक करने की दसकारगर होमियोपेथिक दमाएं सबसे पहले साथियों जान लेते हैं सीजोफरीनिया होता क्या सीजोफरीनिया साथियों एक ब्रेन का डिसॉडर होता है जिसमें कि आपकी सोचने और समझने की जो सकती है जो रियालिटी को परसेप्शन की सकती है वहाँ अल्टर हो जाती है और आप real और unreal में वास्तविक और अवास्तविक में differentiate नहीं कर पाते हैं वहाँ जो condition होती है वहाँ ही सीजोफ्रीनिया की condition होती है और वहाँ आपको परिशान करती है सबसे common सीजोफरीनिया जो साथी होता है वो ता paranoid सीजोफरीनिया जिसमें की आपको hallucinations और delusions होते हैं अभी हम इस बारे में बात करेंगे सिम्टम्स में लेकिन यहां आपको होने लगते हैं और आप एक वास्तविक दुनिया से relation यानि सम्मन्द स्तापित करने में असफल रहते हैं सेजोफरीनिया के साथियों तीन बहुत important sign होते हैं जो आपको समझ लेने चाहिए क्योंकि यह शुरुवाती sign होते हैं पहला होता है depression मैं आपको बता दो कि depression सीजोफरीनिया नहीं है तो depression पहला इसका साइन होता है जो कि सीजोफरीनिया में होता है दूसरा होता है suspiciousness मतलब बहुत शक्की नेचर का होना और तीसरा होता है जो अपनी personal hygiene होती है suffice होता ही होती है नहना दोना होता है वो ना करना तो अगर यहाँ तीन sign है तो यहाँ early warning signs होते हैं सीजोफ्रीनिया के अब हम आ जाते हैं इसके symptoms पे साथियों सीजोफ्रीनिया के चार बहुत important symptoms होते हैं पहला symptom होता है delusions delusions का मतलब जो सीजोफ्रीनिया का patient होता है वो जो विचार बनाता है वो unrealistic होता है लेकिन उसको लगता है यही सही हो वो अपने विचार पे काइम रहता है वो अपने idea और विचार से अलग नहीं होता तो यहां हो गया delusion तूसरा होता है hallucination hallucination में होता क्या है मरीज को लगता है कि कोई उसके पास है जबकि वास्तर में कोई नहीं होता कोई उसके पीछे है कोई उसे मार देगा कोई उसका गला दबा देगा जबकि वास्तर में ऐसा उसके साथ नहीं होता है तो यहां होता है hallucination तीसरा होता है disorganized speech मतलब कि वो क्या करता है एक topic से एक topic पे बात हो रही है लेकिन वो उससे तुरण जम करके किसी un topic पे आ जाता है जो कि उस बाचीत के बीच का relevant बात नहीं है तो यहां जो disorganized speech है कि कुछ भी बोल दिये यहां सीजोफरीनिया का एक symptom है और चौथा होता है disorganized behavior उसका जो बरताव होता है वहां भी अनिशित होता है बात रोने की है हसने लगा बात किसी से कर रहा है जबाब किसी को दे रहा है तो यहां जो disorganized behavior होता है यहां भी सीजोफरीनिया का एक symptom फिर साथियों आ जाते हैं इसके causes पर इसके कारण आज तक unknown है लेकिन माना जाता है कि यहां तो वो genetic होता है जबकि 60% परिवारों में यहां genetically नहीं चलता है लेकिन जो 40% परिवार होते हैं उसमें genetically सीजोफरीनिया पास होता है और दूसरा कारण इसका होता है environmental यहां दो इसके cause बाने का हैं लेकिन इसका cause आज तक unknown है अब हम साथियों आपको बताएंगे सीजोफरीनिया को ठीक करने की 10 कारगर homeopathic दवाएं लेकिन दवाएं बताने से पहले साथियों हर वीडियो की भाती मैं आपसे कहना चाहूँगा यहां आपकी जानकारी के लिए हैं कोई भी दवा बिना कुसल्ची की सथ से prescribe करें बिना ना लें चलते हैं बताते हैं आपको साइजोफरीनिया से छुटी पाने की सीजोफरीनिया को दूर करने की 10 कारगर homeopathic दवाएं सबसे important दवा जो साथियों सीजोफरीनिया को ठीक करने की है वहा है सबसे important symptom की दवा और वो है suspiciousness सीजोफरीनिया का patient बहुती suspicious यानि शक्की होता है तो उसको ठीक करने की उस शक्क की भावना को शक्क की आदत को दूर करने की बहुत कारगर दवा है lecasis, muta आप lecasis one ये पावर की तीन खुराग पच-पच मिनिट के फासले पर weekly use condition मिले सकते हैं जब आप को बहुत शक्क महसूस होता हो या मरीज को बड़ा शक्की मिजास का मरीज हो उसको अहसास होता हो कि वो बहुत एक अद्रस से ताकत उसको उस पे हाथ रखे है हलाकि हम सब पर भगवान का उपर वाले का हाथ होता है लेकिन उसको बड़ा strongly रखता है कि बड़ा ही उस पे spirits जो है हम बड़ा उस पे हाथ रखे हैं और वो जो है अपने में उस complex से हर किसी पे शक करता है उस इस्तिती को दूर करने की और सीजोफरीनिया को ठीक करने की उस condition को ठीक करने की होमियोपैथी में सबसे कारगर दवाले कैसिस है फिर एक condition आती है साथियों सीजोफरीनिया में कि जो सीजोफरीनिया का मरीज है वो चिछड़ा है लरने जखडने वाला है रहा चलते लोगों को पकड़ रहा है उनमें कमニ लगा के उनसे ही लरने लगा और शक्की मिजास का है तो अगर यहां सारे сим्टम लड़ने जगणने वाले पाए जा रहें आपके मरीज में तो इस कैफियत को हमयोपैती में ठीक करने की बहुत अच्छी दवा नक्स वो मिका है आप नक्स वो मिका 30 पावर में दो दो बूर दिन में तीन बार दे दें आप देखेंगे कि आपका मरीज लणना जगणना बंद करतेगा कोरिल सम होना खत्म हो जाएगा और थोड़ा सोहाग पूर तरीके से समाज में इस्टेंजर्स के साथ भी रहने लगेगा फिर एक कंडिशन आती है जो सीजोफरीनिया के पेशेंट को होता है कि उसको आवाजे सुनाई देती है जो वास्तम में नहीं है इसको दूर करने की हुमियोपैथी में बहुत कारगर दवा है कि जब उसको आवाजे सुनाई पड़े जो की वास्तम में ना हो और दवा का नाम है एनाकाडियम ओरियंटेल इना काडियम ओरियंटेल को 200 पावर की दो दोबून दिन में तीन बार आप उस कंडिशन में दे सकते है जब आपको बहुत सारी आवाजे आ रही हो, सुनाई पढ़ रही हो जो वास्तम में एक्जिस्ट नहीं कर रही है औरों को नहीं सुनाई पढ़ रही है उस सिंटम को ठीक करने के और उस सिंटम के साथ आपको ठीक करने के होमियोपैती में सबसे कारकरदवा एना काडियम है एक बहुत कॉमन सिंटम आता है साथियो सीजोफरीनिया में कि मरीग बहुत रिस्टलिस रहता है वो चहल कदमी करता रहता इधार से उधार उधार से इधार और बहुत एंजाइटी रहती है तो अगर बेचैनी और चहल कदमी का सिम्टम एंजाइटी और रेस्टलेसनेस का सिम्टम आपके पेशेंट में है तो इसको ठीक करने की होमियोपैती में बहुत कारगर दवा है आस आप आर्सनिक एल्बम 30 पावर में दो दो बून दिन में तीन बार देते हैं, आप देखेंगे कि मरीश का रेस्टलेस्नेस, एंजाइटी और एंगुश खतम हो गए, और वो अपने को रहत महसूस करने लगा, शान्त हो गया, आर्सनिक एल्बम उस कैफियत की सबसे इची भा है, फिर एक condition आती है सात्यों सीजोफ रेमे, जब मरीश को लगता है कि उसको जहर दे दिया जाएगा, उसको पोईजन दे दिया जाएगा, तो उस condition में मरीश को ठीक करने की, उस भावना को ठीक करने की और मरीश के सीजोफ रेम मर्स को ठीक करने की बहुत अच्छी को उसने खाना और पीना दोनों खर में छोड़ दिया हो और जोसका हाव भाव है हसी अब जैसे अचानक हाथ यह बहुत तेज बिना बात के उस तरह के सिंटम हो और उसमें लेसीवियस मीनिया हो यानि कि उसको कपड़े उतारने का भी शौक बहुत जादा हो फिर भावना आत इंडिफरेंट हो जाता है घर वालों से बात न करना घर वालों से दूर रहना घर वालों को किसी चर्चा में नीशामिल करना उनसे कोई राय नहीं लेना तो अगर यहाँ सिंटम है तो इसको ठीक करने की होमियोपैटी में बहुत कारगर दबाह है फॉस्फोरस आप फॉस् कार भी उसके लिए जादा अच्छा मैसूस करने रख फिर एक भावना आती है सीजोफरीनिया के पेशिट में कि उसे लगता हर समय उसी के बारे में बात हो रही वो घर में चुछड़ापन रहता है उसको और परिशान रहता है कि जो कोई भी बात कर रहा है वो हमारी बारे पर निकम है आप बराइटा कार थर्टी दो दो दिन में तीन बार दे दे आप देखेंगे कि उसका यहां जो एक शक है कि साहब हमारे बारे में सारी बात हो रही जो कोई कर रहा हमारे बारे में बात कर रहा है अच्छी या बुरी तो वहां सिम्टम उसका ठीक हो जाएगा और उसका सीजोफरीनिया भी ठीक होने लगेगा फिर एक कंडिशन आती है साथियों कि जो हमने सिम्टम में भी जिक्र करा था बहुत इंपोर्टेंट सिम्टम है सीजोफरीनिया का कि कुछ भी बोल दिये इस पीच तो यहां जो कंडिशन है जिसमें कि आप कुछ भी बोल इसको ठीक करने की होमियोपेथी में बहुत कारगर दबा है और दबा कर नाम है कैनबिस इंडिका आप कैनबिस इंडिका 30 पावर में दो दो बून दिन में तीन भार उस कंडिशन में दे सकते हैं फिर एक कंडिशन आती है साथियों सीजोफरीनिया के पेशेंट में कि उस का इसास होता है उससे superior कोई नहीं, superiority complex, हमसे superior तो कोई है नहीं साब, अगर यहाँ symptom सीजोफरीनिया के मरीज में आ रहा है या किसी में भी आ रहा है, तो symptom को और सीजोफरीनिया को ठीक करने की होमियोपैती में बहुत कारगर दवा है, platinum metallicum, आप platinum, met 30 power में दो-दो बून दिन में तीन बार ऐसे मरीज को दे दे आप देखेंगे कि उसका या सुपरिटी complex भी खतम हो गया और उसका सीजोफरीनिया भी ठीक होने लगा, तिर एक condition आती है साथियों सीजोफरीनिया में कि मरीज को सब कुछ एक सपने की तरह लग रहा है, वो आप से भावना वेक्ट कर रहा है कि सब कुछ उसे एक सपना लग रहा है, कुछ रियल है ही नहीं, अगर वहाँ condition वहावना पेसेंट में है उसको सीजोफरीनिया है, तो उस सिम्टम को ठीक करने की बहुत अच्छी दवा मेडोराइनम है, आप मेडोराइनम दोसों की तीन खुराग, परप्रश्ट के फासले पर वीक लिए इसे मरीज को दे दे, आप देखेंगे कि उसका जो ये unreal world का एक भावना है, वो real world में convert हो गई, और वहाँ सोचने लगा कि वास्तम में वो इसी दुनिया में है यही कुछ दवायती साथियों, सीजोफरीनिया को ठीक करने की, आपको आपके परिवार को रहाद देने की, उस मरीज से जिसको ये हो गया और उसको भी ठीक करने की हम आपको बता दे साथी और फिर से यहां दवाएं आपकी जानकारी के लिए हैं कोई भी दवा पिना किसी डॉक्टर के प्रिस्काइब करें बिना ना लें अगर आपके मन में कोई क्वेरी हो तो आप कमेंट पोर्शन में अपनी क्वेरी को लिख सकते हैं आपका साथ रहने के लिए साथ देने के लिए और कार्परम को आगे बढ़ाने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद करेंग कार्परर सेम्दों करेंग सकते हैं तो करेंग करेंग